जो कि मिल रोई है मतुरा के बरसाना से जहाँ पर आज महापंचायत होने वाली है बैठेक में ब्रज के प्रमुक साधू संत इस वक्त शामिल है जो बड़ी जयांकारी है प्रदीप मिश्रा निदरसल राधा रानी को लेकर के टिपणी के थी संत समाज प्रदीप मिश्रा के टपणी से काफी ज़्यादा नाराज है और इसी को लेकर के बेक्त रोजी एलांग कर दिया गया था कि यहां पर जो तमाम साधू संत हैं वो पहुंचेंगे और जो बड़ी खबर है वो यह कि इस वक्त वहां पर महापंचायत चल रही है बरसाना में और यहां पर प्रदीप मिश्रा को लेकर के जो साथू संत है उनकी टिपणी को लेकर के नाराज की जाहिर करते वे नजर आ रहे हैं रसल पंडित प्रदीप मिश्रा जो की कथा बाचक है राधा रामी को लेकर के उन्होंने टिपणी कर दी थी जिसमें उन्होंने कहा था कि राधा रामी वहां की हैं ही नहीं और इसे को लेकर के जो साधू संद समाज है वो लगतान नाराज की जाहिर कर रहा है जो लेकर के भी विरोध जाहिर किया जा चुका है कि तस्वीर इस वक्त कि दिपक ये आस्था का विश्य है वहाँ पर लोग पहुंचते हैं बड़ी संख्या में दर्शन पूचन के लिए वहाँ पर साधू संथ समाज है जिनके आस्था जुड़ी हुई है ऐसे में पंडिक प्रदीप मिश्रा की टपणी इसको लेकर के जो साधू संथ हैं उसे गर अब की बातच्छित हुई हो क्या उनकी उमीद है महा पंचाज से क्या कुछ हो सकता है क्या संभाबना कि अजिदेखें उनकी उमीदों को लेकर करके अगर बात करें साधू संथ है कि उनके इखलाब में कानूनी कारवई की लगातर मांग उक रही है कहा जा रहा है कि इनके ख़बाति कछोर कछ़ोर कदम उठाया जाए बाराज भगवान पर टिपडी कर रहे हैं को लिए गुध प्रपनी करने का मतलब क्या है क्या पंडित प्रदीप निश्रा को नहीं पता राधारानी से लोगों का कितना भावनात्मक जुड़ाव है वहाँ पर जो बरसाना के लोग हैं ना केवल बरसाना के आज पास की जो त कहीं नहीं बेखा जाए बाहर से आने वाले लाकों तरफ जालू मत्रा बंदावन परताना अरादारानी के दर्सन कन्ने के लिए पुछ तरीके दरीके से अवेड टिपडी की गई है उसके लेकर के देखा जा रहा है वहां पी लगातर वहां पे खुर्ज कर रहे हैं उनका कहन है कि इनको कि इस तरीके की अवेड टिपडी करने का नहीं है जिस तरीके दे प्रदीप मत्रादारा अवेड टिपडी की है या लगातर व्रोद किया जा रहा है प्रदीप मिश्रा का जी प्रदीप मिश्रा की क्या इस पर कोई प्रदीपिया सामने है क्योंकि जैसा आप कह और वाई हो इस पूरे मामले में प्रदीप मिश्रा के विरुथ, क्या इस पूरे मामले को ले करके, इस महा पंचायत को ले करके अभी तक पंडिक प्रदीप मिश्रा की तरफ से कुछ कहा गया? इस महा पंचायत में अभी तक कितने सादू संत में पर पहुंचे हैं, कौन से बड़े चहरे जो किस महा पंचायत में शामिल हैं, और कब तक फैसला होने की उमीद? चीक अब देखना बहुत एहम होगा कि आखिरकार इस महा पंचायत में क्या फैसला होता है?